ओम शांति। आज 18 नवंबर 2021 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज सतगुरुवार वरदानी दिवस है। वरदानी दिवस पर हम परम सतगुरु से विशेष वरदान लेते हैं और उन वरदानों को बुद्धि में बार बार सिमरण करते हैं। जो आत्माएँ संपर्क में आती हैं उन्हें भी संकल्प से वरदान देते रहना है, ताकि वो आत्माएँ भी वरदाता के वरदानों से सदा पलती रहें और उड़ती रहें। आज बाबा ने बहुत सुंदर वरदान दिया है, त्याग और स्नेह की शक्ति द्वारा सेवा में सफलता प्राप्त करने वाले सदा स्नेही सहयोगी भव। शुरू शुरू में जब ज्ञान की शुरुआत हुई तो ज्ञान इतना स्पष्ट नहीं था, लेकिन त्याग और स्नेह की शक्ति से सफलता मिलती रही। जैसे शुरू में त्याग के आधार पर, स्नेह के आधार पर सबके जिगर से निकलता था, मेरा बाबा मेरा यज्ञ। बाबा के यज्ञ के प्रति दिल से प्यार था। इसी शक्ति से मन मनाभव रहे, इसी शक्ति से सभी केंद्र बने। जैसे शुरू में त्याग और स्नेह से कार्य हुआ, ऐसे अब भी इस त्याग की शक्ति से, स्नेह की शक्ति से सेवाओं में सफलता को प्राप्त करना है। सदा सबके स्नेही सहयोगी बन करके रहना है। बाबा ने बहुत अच्छी बात आज पक्की कराई कि इस ज्ञान मार्ग में आपकी सदा चढ़ती कला होनी चाहिए। चलते चलते चढ़ती कला क्यों रुक जाती है? उसका मूल कारण है, चेक करेंगे अपने आप को, वो मूल कारण है अहंकार। अपने को चलते चलते होशियार समझने लगते हैं, बाबा की मुरली मिस करने लगते हैं। ब्रह्मा बाबा के द्वारा शिव बाबा ज्ञान देते हैं तो कोई कोई ब्रह्मा बाबा का सम्मान नहीं करते, बेअदबी करते हैं, तो बाबा कहते फिर चढ़ती कला नहीं हो सकती। बच्चे वायदा करते हैं, बाबा अब हम कुछ भी हो जाए कभी भी संशय बुद्धि नहीं बनेंगे। कोई हमें संशय बुद्धि बनाने की कोशिश भी करे, कितने भी विघ्न आए, हम आपका साथ और हाथ नहीं छोड़ेंगे। लेकिन चलते चलते माया बीच बीच में विघ्न डाल देती है। बच्चों को अपनी मंजिल का ध्यान रखना है। बहुत ऊंची मंजिल पर हम जा रहे हैं, एक मिनट भी वेस्ट नहीं करना, बर्बाद नहीं करना।
हम बाबा के पास आए हैं तो सेवा का उमंग होना चाहिए। सेवा करेंगे तो खर्चा होगा ही, आप ही हुंडी भरती जाएगी, किसी से कुछ मांगना नहीं है। कोई थोड़ी सी सेवा करते हैं, अहंकार आ जाता है। बाबा ने कहा कोई तो चार आना सीखे हैं, कोई दो आना सीखे हैं, कोई एक आना और कोई एक पैसा सीखे हैं। लेकिन अभिमान जब आ जाता है तो ब्रह्मा बाबा का सम्मान नहीं करते, मुरली मिस करते हैं, बाबा को पत्र नहीं लिखते हैं, अपना सच्चा समाचार नहीं देते हैं, तो ऐसे बच्चे ऊंच पद नहीं पा सकते। बाबा को पूरा पूरा समाचार देना है। शिव बाबा को जो भी राय देनी है तो ब्रह्मा बाबा के द्वारा ही तो देंगे। उल्टे अहंकार में आकर अपना ही सत्यानाश कर देते हैं। बहुत संभल के चलना है। ब्रह्मा बाबा के दिल से उतरा माना शिव बाबा के दिल से भी उतरा। कोई कोई बच्चे पूरे दिन में बाबा को याद ही नहीं करते, पत्र भी नहीं लिखते हैं, सारे दिन धंधे धोरी में पड़े रहते हैं या विघ्नों में पड़े रहते हैं। अपना पूरा पूरा समाचार बाबा को देते रहना है, बाबा से राय लेते रहना है कि किस परिस्थिति में मैं क्या करूं। बाबा ने कहा जो बच्चे याद में रहते हैं उनमें ही प्योरिटी की लाइट बढ़ती जाती है। जब आप सतयुग में थे तो डबल सरताज थे, धीरे धीरे द्वापर में आए तो एक ताज उतर गया, सिंगल ताज वाले बन गए। अभी तो नो ताज, तो अब क्या लाइट दे सकते हैं? जितना योग बल बढ़ता जाएगा उतना लाइट बढ़ती जाएगी। याद करते करते आत्मा पावन बनती जाएगी। स्वदर्शन चक्र भी फिराते रहना है। ये चित्र भी बहुत बड़े बड़े होने चाहिए जिससे बहुत अच्छी सेवा होगी। त्रिमूर्ति, गोला, झाड़, सीढ़ी, ये चित्र बहुत अच्छे होने चाहिए ताकि दूसरों को समझा सकें। बाबा ने कहा यहाँ तुम बाबा के पास आए हो मनुष्य से देवता बनने के लिए। जो बच्चे बाबा को याद करेंगे वो ही खुशी में रह सकते हैं। याद ही नहीं करेंगे तो खुशी कैसे बढ़ेगी? चेक करो मैं बाबा को कितना याद करता हूँ। अपनी याद की यात्रा को बढ़ाते रहना है। जो बच्चे याद में रहते हैं, दूसरों को याद दिलाते हैं, वही ऊंच पद पाते हैं। बाबा ने बहुत अच्छी बात स्लोगन में समझाई कि फरिश्ता बनना है तो अपने बोल पर अटेंशन देना है। व्यर्थ बोल, डिस्टर्ब करने वाले बोल नहीं बोलने हैं। अपने ऊपर पूरा अटेंशन देना है। आज वरदानी मूर्त बन सबको वरदान बांटते रहेंगे। अपने बोल पर फुल अटेंशन रखेंगे। मेरा हर बोल सुखदाई हो, मेरा हर बोल वरदानी हो। जितना जितना वरदानी बोल बोलेंगे उतना फरिश्ता बनते जाएंगे।
अब सुनते हैं मुरली विस्तार से।
ओम शांति। गुड मॉर्निंग। बाबा कहते, मीठे बच्चे, ये मंजिल बहुत भारी है, इसलिए अपना समय बर्बाद ना कर, सतो प्रधान बनने का पुरुषार्थ करो। प्रश्न है, बच्चों की चढ़ती कला ना होने का मुख्य कारण क्या है? उत्तर है, चलते चलते थोड़ा भी अहंकार आया, अपने को होशियार समझा, मुरली मिस की, ब्रह्मा बाबा की अवज्ञा की, तो कभी भी चढ़ती कला नहीं हो सकती। साकार दिल, साकार बाप की दिल से उतरा, माना निराकार बाप की दिल से उतरा, क्योंकि हमें श्रीमत पर मान चलना है। गीत है लाख जमाने वाले तेरा शुक्रिया। ओम शांति। बच्चों ने गीत सुना, बच्चे कहते कोई भी हमको संशय बुद्धि बनाने के लिए कुछ भी करे, हम संशय बुद्धि नहीं बनेंगे। भल कितनी भी उल्टी सुल्टी बातें सुनाएंगे तो भी हम संशय बुद्धि नहीं बनेंगे, श्री मत पर चलते रहेंगे। बाप रोज रोज भिन्न भिन्न पॉइंट समझाते रहते हैं। सतयुग में 9 लाख थे तो ज़रूर इतने बाकी सब सभी आत्मा शांति धाम जाएंगे। तो जो बुद्धिमान होगा वह इन बातों को इशारे से समझ जाएगा कि बराबर इस लड़ाई से ही अनेक धर्म विनाश हो, एक सत्य धर्म देवी देवता धर्म की स्थापना होनी है। जो लायक बनेंगे वही मनुष्य देवता बनेंगे। बाप के बिना कोई भी मनुष्य देवता बना नहीं सकता। तो बच्चों को याद रहना चाहिए कि अब हमको घर जाना है। माया घड़ी घड़ी भुला देती है। यहाँ से अब बाबा को याद कर सतो प्रधान बनना है, यहाँ पर ही बनना है। कोई भी समय लड़ाई बड़ी हो जाए, नियम थोड़ी है। कहते भी हैं शायद बड़ी लड़ाई हो भी जाए तो बंद हो भी ना सके, एक दो में लड़ने लग जाएंगे। तो बाबा कहते क्यों ना विनाश होने से पहले बाप को याद कर तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने का पुरुषार्थ कर लो। विनाश से पहले बाप को याद कर क्यों ना तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने का पुरुषार्थ कर लो। याद की यात्रा में ही माया विघ्न डालती है। इसलिए बाबा रोज रोज कहते हैं अपना चार्ट लिखो। मुश्किल कोई दो चार दिन लिखते, बाकी सारा दिन धंधे धोरी में व्यस्त हो जाते हैं। बच्चों को ये तो मालूम है कि हमको सतो प्रधान तो ज़रूर बनना ही है।
तो कहाँ भी रहते पुरुषार्थ करना है। मनुष्यों को समझाने के लिए चित्र आदि भी बनाते रहते, क्योंकि इस समय मनुष्य सौ परसेंट तमो प्रधान। पहले जब मुक्ति धाम से सुख धाम में आते हैं तब सतो प्रधान होते, फिर सतो रजो तमो में आते आते इस समय सब तमो प्रधान बन गए। सबको बाबा का पैगाम देना है, तो बाप को याद करने से सतो प्रधान बनेंगे। विनाश भी सामने खड़ा है। सतयुग में एक धर्म था, बाकी सब निर्वाण धाम में थे। बच्चों को चित्रों पर ध्यान देना चाहिए। बड़े बड़े चित्र होने से समझ अच्छी तरह सकेंगे। सबको बाबा का संदेश देना है, मन मना भव। अल्लफ और बे, अल्लफ अल्लाह बे मना वर्षा। इस समझाने में मेहनत कितनी करनी पड़ती है। समझाने वाले भी नंबरवार हैं। बेहद के बाप के साथ लव होना चाहिए। बुद्धि में ये रहना चाहिए, हम बाबा की सर्विस कर रहे हैं, हम खुदाई खिदमतगार हैं। अब बाबा आया है बच्चों की खिदमत करने, सेवा करने। कितना उत्तम देवी देवता बनाते हैं। आज हम कितने कंगाल बन पड़े हैं। सतयुग में कितने सर्वगुण संपन्न बन जाएंगे। जहाँ तो एक दो से लड़ते हैं, अब उनको समझाने वाला भी चाहिए। विदेश में भी ये नॉलेज दे सकते हैं। एक ही बात सभा में बैठ समझाओ कि महाभारत लड़ाई तो नामी ग्रामी है, इससे पुरानी दुनिया का विनाश होना है। अभी गॉड फादर भी यहाँ है, ज़रूर वही ब्रह्मा द्वारा स्थापना कर रहे हैं स्वर्ग की। शंकर द्वारा विनाश भी होना है, क्योंकि अभी है कलयुग और सतयुग के बीच का संगम। नेच-, नेचुरल कैलेमिटीज भी होनी है। थर्ड बार दी लास्ट बार होती है, फाइनल विनाश ज़रूर होना है। इसलिए अब सबको यही संदेश देना है कि बेहद के बाप को याद करो तो याद करते करते मुक्ति धाम चले जाएंगे। भले अपने धर्म में भी रहें तो भी बाबा को याद करने से अपने धर्म में भी अच्छा पद पा सकेंगे। बाबा की सर्विस सेवर बच्चों में नज़र रहती है कि इंद्र सभा में सूर्यवंशी राजा रानी बनने वाले आने चाहिए। जो सर्विस नहीं करते वो लायक नहीं। बच्चों को बहुत नशा रहना चाहिए कि हम कल स्वर्ग में जाकर राजकुमार बनेंगे। जहाँ तुम आए हो राजयोग सीखने, अच्छी रीति नहीं पढ़ेंगे तो पद कम पाएंगे।
बाबा के पास सर्विस समाचार आना चाहिए। बाबा, आज मैंने ये सर्विस की। बाबा को भी याद वही बच्चे रहते हैं जो सर्विस में रहते हैं। बाबा का परिचय देते रहते। शिव बाबा ब्रह्मा द्वार, ब्रह्मा द्वारा प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारियों को वर्षा देते हैं। शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मणों की रचना रहते हैं। अभी और सब धर्म हैं, बाकी देवी देवता धर्म का जो फाउंडेशन है वह गुम है। ये सारा खेल बना हुआ है। सीढ़ी में सब धर्म नहीं है, इस कारण गोले पर समझाना पड़े। गोले में साफ है। ये भी समझाना है, ये भी समझाना है कि सतयुग में देवी देवता डबल सिर ताज थे। इस समय पवित्रता का ताज कोई को नहीं है। हम पवित्रता के लिए, लाइट के लिए पुरुषार्थ कर रहे हैं। शरीर तो जहाँ पवित्र है नहीं, आत्मा जो बस से पवित्र होते होते अंत में पवित्र हो जाएगी। पर ताज तो मिलेगा सतयुग में। सतयुग में डबल ताज, भक्ति मार्ग में सिंगल ताज, क्योंकि पवित्रता खत्म हो जाती है। यहाँ तो कोई ताज नहीं। अब तुमको सिर्फ प्योरिटी का ताज कहाँ दिखाएं, लाइट कहाँ रखें? ज्ञानी तो बने हैं, परंतु कंप्लीट पवित्र जब बनते हैं तो लाइट होनी चाहिए। जैसे मम्मा सूक्ष्म वतन में पवित्र फरिश्ता है, वह सिंगल ताज है, परंतु अब लाइट कैसे दिखाएं? योग में जब बैठते हो तो वहाँ लाइट दिखाएं। आज लाइट हो, कल पतित बन जाए तो लाइट गुम हो जाती है। इसलिए अंत में जब कर्मातीत अवस्था होगी तब लाइट हो सकती है। पर फिर तुम संपूर्ण बनते बनते चले जाएंगे सूक्ष्म वतन में। जैसे बुद्ध क्राइस्ट को दिखाते हैं, उनको लाइट दे सकते हैं, ताज नहीं। तुम भी बाबा को याद करते करते जब पवित्र बन जाएंगे, स्वदर्शन चक्र फिराते फिराते तुम रजाई पद पाएंगे। वहाँ वजीर होते नहीं, या बहुतों से राय लेनी पड़ती है। वहाँ तो स्वयं इतने नॉलेजफुल होते हैं, वहाँ तो सब सत प्रधान है। इसलिए ये समझने की बातें हैं। मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रीत मात पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते बाबा, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट है, बाप दादा से अफरीम लेने के लिए बाप के ऊंचे कार्य में पूरा पूरा मददगार बनना है। बाबा को अपनी सेवाओं का समाचार भी देना है। दूसरा, देह अभिमान में आकर कभी भी बेअदबी नहीं करनी है, उल्टे नशे में नहीं आना है, अपना समय बर्बाद नहीं करना है, सर्विस की युक्तियां रचनी है, सर्विसेबल बनना है। अब आज का वरदान, त्याग और स्नेह की शक्ति द्वारा सेवा में सफलता प्राप्त करने वाले स्नेही सहयोगी भव। त्याग और स्नेह की शक्ति द्वारा सेवा में सफलता प्राप्त करने वाले स्नेही सहयोगी भव। जैसे शुरू में नॉलेज की शक्ति कम थी, लेकिन त्याग और स्नेह के आधार पर सफलता मिली। बुद्धि में दिन रात बाबा और यज्ञ तरफ लगन रही, जिगर से निकलता था बाबा और यज्ञ। इसी स्नेह ने सभी को सहयोग में लाया। इसी शक्ति से केंद्र बने। साकार स्नेह से ही मनमना भाव बने। साकार स्नेह ने सहयोगी बनाया। अभी भी त्याग और स्नेह की शक्ति से घिराव डालो तो सफलता मिल जाएगी। स्लोगन है, फरिश्ता बनना है तो व्यर्थ बोल, डिस्टर्ब करने वाले बोल से मुक्त बनो। फरिश्ता बनना है तो व्यर्थ बोल और डिस्टर्ब करने वाले बोल से मुक्त बनो।
ओम शांति। आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुने। उसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स को टच करें।